तो देखो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं आज की IPL मैच जो के होने वाला आपका गुशरात और पंजाब के बीच में और बैक टू बैक जो भी आपको प्रेडिक्शन दिये जा रहा हैं वीडियो के अंदर ग्रैंड लीग हो या फिर स्मॉल लीग हो अगर कल के भी मैच के अंदर बात करें तो जो जो प्लेयर हम लोगों ने बात की थी जैसे कि पीस साल्ट हो चाहे वो डेविड वार्नर की बात हो दोनों ही मैंने जैसा के प्रेडिक्शन किया था कि वो फ्लॉप रहेंगे और दोनों ही कोई बहुत अच्छे रहने आपर बनाकर नहीं दिया और जो जो सी बीसी के लिए प्रेडिक्शन थे जैसे कि नरेन या फिर रसल हुए या पिर मिचल इस्टार्क हुए यह सारे प्र सब्सक्राइब बनाएंगे तो सबसे पहले तो देखते हैं इस मैच में पीच कैसे यह क्या स्कोर रहेगा उसके बेसिस पहम लोग यहां पर अपनी टीम बनाएंगे तो देखो pitch batting के लिए काफी सही है ये pitch भी ठीक है score यहाँ पर आप देख भी सकते हो जो एक average score दीख रहा है 193 और इस pitch पर जो run बन चुके हैं वो है 230-240 तक के lowest की भी अगर बात करें तो 66 run भी यहाँ पर बने हुए हैं कम से कम ठीक है तो अभी बात करते हैं player selection की और अगर बात करें कि यहाँ पर batting first को ज़्यादा win helpful है या फिर balling first को तो यहाँ पर यह भी हम लोग बराबर कर सकते हैं क्योंकि इस pitch पर जो total matches हुए है न वो हुए है 10 जिसमें सब बैटिंग first ने छे बर win किये हैं और bowling first ने चार बर थोड़ा सा batsman को बैटिंग वाली pitch जो टीम पहले बैटिंग कर रही है उसको थोड़ा help तो है इस pitch पर ठीक है तो बो तो हम लोग toss के टीम ने और एक पर पंजाब की टीम ने विन किया है तो देखो विकेट की पर सेक्शन से किसको अब pick कर सकते हो बैरिष्टो है और डबलू सहा है ठीक है नीचे है जे सर्मा और कोई नीचे प्लेयर है नहीं तो जे सर्मा की अगर हम लोग skip कर रहे हैं इनके बैटिंग ओडर की वज़े से लेकिन अगर बात करिए दोनों प्लेयर मेंसे जैसे कि बैरिष्टो है या पर डबलू सहा है ठीक है यह दोनों मेंसे आप किसको प्लेयर को लेकर अगर यह बोलता हूं कि उनके चलने के चांसे नहीं है इस मैच के अंदर तो ऐसा तो बिल्कुल भी नहीं करना आपको कि मान के चलो कि अगर आप 10 जील टीम बना रहे हो तो दसों से दसों टीम को टीम मेंसे आप जॉनी बरिष्टो को इसकिप कर दो तो ऐसा नहीं करना आपको करना यही है कि 10 में से 5-45 जील टीम के अंदर आप इनको पिक करो और 45 जील टीम के अंदर आप इनको इसकिप कर सकते हो यूँग देखो हर तरह के कंबिनेसोन होना चाहिए मोशली तो आपने देखाई होगा कि अगर मैं टूटल 10 प्रेडिक्शन दे रहा हूं तो उसमें से 8-9 प्रेडिक्शन सही ही होते हैं लेकिन अगर 1-2 परसेंट जो भी 1-2 प्रेडिक्शन गलत होते हैं तो उसके वज़े से भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके टीम खराब हो ग्रैंड लिग की तो जिन भी प्लेयर पर मैं रिस्क लेने के लिए बोलता हूं उनको अब ज़रूर रिस्क लो उनको हटाकर इसकिप करके बट उनको कुछ टीम में रखो भी ठीक है तो यह हो गए यहां से जियल प्रेडिक्शन बैटिंग से देखो धावन को मैंने पिक किया है गिल को पिक ठीक है यह तीन प्लेयर को पिक किया है इसके अलावा यहां पर हमारे पास डी मिलर है कि पी संकर हैं यह सारे कुछ प्लेयर अवेलबल है ठीक है अब देखो कौन कौन सब लें यहां पर इसके लिए सकतो वैसा तो सिकरदौन भी अच्छे हैं फॉम में चल रहे हैं सो मनगि भी और सुधर्शन भी तो सबसे पहले अगर बात करें इस सिक्षंट से इंपर्टन्ट की प्लियर ऑफ्षण की ठीक है तो नीचे बहुत ज़ादा इंपर्टन्ट नहीं है पीसिंग ठीक ठीक है डी मिलर मेरे लिए एक important key player option रहेंगे इस match में तो इनको आप grand league team में देख सकते हो अगर इनको small league team में pick नहीं कर रहे हो तो grand league team के लिए काप important key player option रहेंगे बाकी बात करते हैं यहां से कौन से player को skip किया जा सकता है तो यहां पर देखो धवन, गिल और सुदर्शन यह तीनों में से हम अगर रिस्क लेने की बात करें तो आप दावन पर रिस्क ले सकते हो ठीक है नेक्स्ट आता है हमारा allrounder section allrounder section से आप यहां पर Sam Curran को मैंने pick किया अपने team में Livingstone को pick किया है और Omar Jai को pick किया है ठीक है तो यह है हमारे कुछ important player जिनको के हम लोगों ने यहां पर pick करकर रखा है गुजरात के team से और पंजाब के team से अब अगर बात करते हैं यहां पर key player option की तो इस section में भी देखो बहुत ज्यादा important कोई key player option नहीं है अगर राहूल टेविटी आपके complete बालिंग कर जाते हैं तो यह आपको कुछ अच्छे विकेट निकाल के दे सकते हैं ठीक है लेकिन इनका matter करता है कि कितना ओबर यह बालिंग कर रहे हैं तो फिर कोई मतलब होगा नहीं pick करने का ठीक है क्योंकि अगर इनके बैटिंग ओडर के भी बात करते हैं तो इनकी बैटिंग ओडर काफी नीचे है साथवे नमबर पे तो इसलिए इनको हम लोग skip कर सकते हैं बाकि करन हैं लिविंग स्टन है और और चाहिए इन तीनों में से अगर हम बात करें प्लेयर यहां पर जिनको क्या आप इसकिप कर स रहाएगा ठीक है और इसके बाद मैं आपको दूँगा इंपोर्टेंट सी बीसी ऑप्शन जो कि आपको ग्रैनलिक टीम में पिक करना है देखो रासित खान और इसके बाद हैं सर्मक, मोहित सर्मक और एशिंग यह तीन प्लेयर क्या है कि आपके इंपोर्टेंट पिक रहेंगे बॉलिंग से मैं लेकिन अगर यहीं बात करते हैं इंपोर्टेंट की प्लेयर उपशन के तो उसमें आप ट्राइक करसकते हो एच पटेल को एच पटल का पी important pick रहेंगे इनको आप pick कर सकते हो key player option में नीचे देखो एक player है अगर ये complete over balling करते हैं इनका कुछ नालकंदाकर के नाम है जी के वगर ये complete over balling करके देते हैं आपको तो ये भी आपके लिए important pick रहेंगे इस match में तो key player option में मैं फिलाल इनको रख रहा हूँ depend करेगा इनकी balling over पे कि कितने ओपर इनसे कराई जा रही है ठीक है और के रबाड़ा को आप देख सकते हो तो अगर मैं key player option की बात करूँ तो total आपको कितने key player मिले यहां से कोई key player नहीं एक मिला balling section से key player ठीक है और यहां से भी कोई key player option नहीं है और balling sections आपको रबाड़ा एच पटेल और डीन नालकंदा करके हैं तो total 3 key player यहां से हो गया और एक key player यहां से तो total सिर्फ आपको QL चारी key player दिये जा रहे हैं option grand league के लिए तो काफी कम है जिनको क्या आप easy adjust कर पाऊगे अपने grand league team combination में बात कर लेते हैं final team sorry final cbc option grand league के लिए उससे पहले देखो final team के लिए telegram को join करकर रखेगा link आपको नीचे वीडियो का description में मिल जाएगा चीक है तो टेलिग्राम एक तो मश्ट होगा क्यूंकि grand league हो small league हो हर match final team update आपको telegram पे ही दी जाएगी तो देखो अगर बात करते हैं cbc option की इस match में चो आप captain wise captain pick कर सकते हो देखो ऐससे सिकर दोन पो मैंने भले ही बोला skip करने के लिए लेकिन जैसे कि मैंने बोला कि अगर आप 102 जील टीम में भी try करते हो तो इनको आप captain try कर सकते हो दूसरा important captain option रहेंगे सुब्मन गिल ठीक है आल राउंडर से देखो shape captaincy option में हर कोई मौश्य लोग सैम करन को pick करके चल नहीं वाले है ठीक है तो इसके अलाबा और कि इनको आप try कर सकते हो तो मेरे लिए काफी important pick रहेंगा रासित खान और मोहित सर्मा जिनको कि आप इस match में captain pick कर सकते हो और इसी टीम से सुब्मन गिल को आप captain pick कर सकते हो तो यह कुछ important CBC option है जिनको कि इस match में captain wise captain pick करके